सो दोस्तों सबसे पहले जो है अभी इस वीडियो को आप देखिए, यहां पर देखिए कितना सारा नॉइस है,
सो दोस्तों YouTube की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट हुआ है, यानी कि YouTube ने एक जो है एप्लीकेशन लॉन्च किया है।
लेकिन इसको बस आपको जाना है, यहां पर देखिए क्लीन अप आपको दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। और देखिए जैसे ही हम क्लीन अप पे क्लिक किए हैं, जितना भी इसका भी देखते हैं कुछ ऐसे बन रहा है, क्या फूल बना रहा है एप्लीकेशन जो है, देखते हैं इसको क्या कर रहा है। वाह, चलिए देखते हैं अभी फिर से। ओके, तो अभी देखिए फिर से हम सुनते हैं इसको ऑडियो को।
से एक बहुत बड़ा अपडेट हुआ है, यानी कि YouTube ने एक जो है एप्लीकेशन लॉन्च किया।
ओ my God, ओ देखा आपने भैया, YouTube का एक बहुत बड़ा एप्लीकेशन आया हुआ है, वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन आया हुआ है, जानते हो आप, जिसका नाम है YouTube create. YouTube ने बहुत पहले अपडेट दिया था कि हम आपको एक ऐसा एप्लीकेशन प्रोवाइड करेंगे जिसमें नॉइस को आप हंड्रेड परसेंट रिमूव कर सकते हैं, जिसमें किसी प्रकार का वाटरमार्क नहीं रहेगा, जिसमें आप जो है ऑडियो साउंड यानी कि YouTube library से म्यूजिक को डायरेक्टली आप यूज कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, आप जो है यहां से वीडियो को भी YouTube पर डायरेक्टली ही अपलोड कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बुद्धदेव मौर्य और अभी आप देख रहे हैं Excellent Tech Support two point zero. दोस्तों आज की इस वीडियो में जिस एप्लीकेशन के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है YouTube create. अब इसे कैसे डाउनलोड करना है, कैसे आपको इंस्टॉल करना है फोन में, कैसे आपको वीडियो एडिट करना है, क्या क्या इसमें फीचर्स हैं, क्या क्या फीचर्स नहीं हैं, सारा कंप्लीट प्रोसेस के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को ध्यान से देखना, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि अभी आप साइड में देख पा रहे हैं, आपको चले जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर पर टाइप करना होगा आपको YouTube create. और जैसे ही आप टाइप करेंगे बस सेकेंडों में ही एप्लीकेशन जो है नीचे फर्स्ट ही आ जाएगा। नीचे थोड़ा सा जाएंगे, वहां पर आपको दिखेगा YouTube create, then उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है इसको इंस्टॉल कर लेना है और ये थोड़ी देर में ही इंस्टॉल हो जाएगा। अब देखिए जैसे ही आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो देखिए प्लस दिख रहा है आपको, इस पर क्लिक करना है, आपके फ़ोन की गैलरी पर ले जाएगा। यहाँ से आपको जो भी वीडियो एडिट करना है उसको सिलेक्ट करने के बाद इंपोर्ट पर क्लिक कर देना है। अब आपकी वीडियो टाइमलाइन बार में आ जाएगी और यहाँ पर प्रीव्यू आपको देखना शुरू हो जाएगा। Then सबसे पहले आपको एक काम और करना पड़ेगा, यहाँ पर देखिए थ्री डॉट पे आपको चले जाना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो है एस्पेक्ट रेशियो आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर जैसे ही ओपन होगा यहाँ पर एस्पेक्ट रेशियो दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
और जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर नीचे आपको तीन रेशियो मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट वाला जो है ये वाला, ये YouTube के लिए होता है। नेक्स्ट आपका नौ बाई सोलह जो है ये शॉर्ट वीडियो के लिए और इंस्टाग्राम रील्स के लिए इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वाला भी जो होता है वन बाई वन स्क्वायर वाला रेशियो होता है, इसको भी इंस्टाग्राम पे पोस्ट वगैरह बनाने के लिए, वीडियो बनाने के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ से मैं सोलह बाई नौ का रेशियो सिलेक्ट करने के बाद सेव पर क्लिक कर देता हूँ। Then देखिए हमारी वीडियो अभी यहाँ पर आ चुकी है। सबसे पहले हमने यहाँ पर वीडियो को सिलेक्ट कर रखा है और वीडियो को सिलेक्ट करेंगे तो कुछ अलग फीचर आएंगे, अनसेलेक्ट करेंगे तो बहुत सारे अलग फीचर यहाँ पर देखने को आपको मिलेंगे, ठीक है। ये टूल्स होते हैं बेसिकली, इन्हीं की मदद से हम वीडियो को एडिट करते हैं। तो अब देखिए मैं वीडियो को सेलेक्ट कर लिया हूँ। Then देखिए सबसे पहले अगर वीडियो को स्प्लिट करना है, स्प्लिट का मतलब कट करना है, कट लगाना है, जैसे कि कोई गलती है बीच में कुछ गड़बड़ हमने बोल दिया है, ठीक है, तो वहां पर क्या करेंगे, सपोज that यहाँ से मैंने कुछ गलत बोला है या नहीं बोला है, तो यहाँ पर स्प्लिट पे क्लिक करूंगा। ये देखिए स्प्लिट आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब देखिए यहाँ पर क्लिप अलग हो गई है, ठीक है। थोड़ा सा इसको आप दो उंगली से इसको जूम कर सकते हैं, मतलब कि इसके साइज को ऐसे से बढ़ा सकते हैं, ठीक है, इस तरह से देखिए, ठीक है। तो देखिए ये क्लिप अलग हो चुकी है, ओके। तो यहाँ से अभी हमारी दूसरी क्लिप स्टार्ट हो चुकी है। अब देखिए नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है फिल्टर का। अब फिल्टर में क्या है कि आपकी वीडियो का जो कलर है उसको आप फिल्टर कर सकते हैं। थोड़ा सा आगे वाले वीडियो में जाते हैं, ओके। तो यहाँ से देखिए अगर ब्लैक एंड व्हाइट आपको बनानी है इस तरह की, देखिए कुछ इस तरह से बनानी है तो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज कलरिंग आपको ऑटोमेटिक सेट करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, देखिए, ठीक है। सरों पे करेंगे, जैसे आपको इंस्टाग्राम पर मिलता है ऑटोमेटिक कलरिंग, वैसे यहाँ पर दिखा रहा है। उसके बाद कॉपर दिख रहा है और डक दिख रहा है, तो यहाँ से अपने हिसाब से आप चूज कर सकते हैं जैसे आपको सिलेक्ट करना है, then done पर क्लिक कर देना है। अब उसके बाद जो है यहाँ पर देखिए तीसरा ऑप्शन हमें देखने को मिलता है इफेक्ट। इफेक्ट में क्या है, एक चीज और मैं बता दूं, अगर आपके फोन में इंटरनेट नहीं चालू रहेगा तो कुछ ऐसे फीचर्स हैं वो आप यूज नहीं कर पाएंगे। इसलिए जब भी अगर इसको ट्राई करें या आप देखना चाहें इसके फीचर्स के बारे में तो आपके फ़ोन पे इंटरनेट चलना चाहिए, ठीक है, ओके। तो then देखिए कुछ ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कटआउट करने के लिए है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से बन जाएगा ये, तो थोड़ा बहुत टाइम भी लेता है। देखिए ऑटोमेटिक ये बन चुका है, किस तरह से बन चुका है, कार्टून जैसा बन चुका है, ठीक है।
सो दोस्तों YouTube की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट हुआ है, यानी कि YouTube ने एक जो है एप्लीकेशन लॉन्च किया है।
तो इसको अगर गलत हो चुका है तो रीसेट कर देंगे तो ऑटोमेटिक सही हो जाएगा, इस तरह से देखिए। तो दोस्तों अब हम चलते हैं चौथे टूल्स की तरफ जिसका नाम है एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट में क्या क्या होता है देखिए, यहाँ पर सबसे पहले एक चीज मैं बता दूं आपको, किसी भी सॉफ्टवेयर पर जाते हैं, किसी भी वीडियो एडिटिंग के टूल्स पर जाते हैं, ठीक है, तो वहां पर अगर एडजस्टमेंट मिलता है तो आप वहां से क्या क्या कर सकते हैं उस चीज को ध्यान रखिएगा। सब जगह लगभग टूल्स बराबर ही होते हैं, अलग कुछ भी नहीं होता है। अगर एक वीडियो एडिटिंग आपको आ गया तो सब कुछ आप चला लेंगे।
ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ब्राइटनेस होता है, राइट साइड में इसको हम करेंगे तो ये ब्राइटनेस बढ़ाएगा, लेफ्ट साइड में करेंगे तो ब्राइटनेस घटाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर आपकी वीडियो की क्वालिटी में ब्राइटनेस कम है तो आप जो है इंक्रीज कर सकते हैं। Then यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट लिखा हुआ है, इसको भी यहाँ पर राइट साइड में करेंगे तो बढ़ेगा, लेफ्ट साइड में करेंगे तो घटेगा। इससे क्या है कि आप जो है कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं, अपनी वीडियो की क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हैं। कलरिंग वगैरह अगर नहीं सही है, लाइटिंग नहीं सही है तो उसको सुधार सकते हैं। हाईलाइट देखिए दिख रहा है तो हाईलाइट भी कर सकते हैं, यहाँ से शैडो दे सकते हैं जैसे कि देना चाहें तो इस तरह से। देखिए एकदम क्वालिटी, थोड़ा वीडियो देखिए अब कितना अच्छा हो रहा है। व्हाइट पॉइंट दिखा रहा है तो ये भी यहाँ से भी लाइटिंग के लिए होता है। ब्लैक पॉइंट दिखा रहा है, ठीक है। सैचुरेशन से क्या होता है, सैचुरेशन से आपका कलर जो होता है वो डार्क होता है। राइट साइड पे करेंगे, देखिए राइट साइड हम कर रहे हैं, ठीक है, तो बढ़ रहा है। लेफ्ट साइड करेंगे तो ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएगा, एकदम सैचुरेशन कम हो जाता है। वार्म में क्या होता है, वार्म में जो होता है आपका टेम्परेचर सेट करने के लिए, ठीक है, कौन से टेम्परेचर में धूप में बना रहे हैं, कैसे बना रहे हैं। टिंट में भी वही चीज़ होती है, यहाँ से कलरिंग को एनहेंस कर सकते हैं कुछ इस तरह से। और स्किन टोन देखिए, स्किन टोन में भी वही चीज़ होती है। तो ये सारे फीचर्स होते हैं, इन्हें एक एक करके आपको यूज करेंगे तब समझ में आ जाएगा, ठीक है। विग्नेटी बता देते हैं आपको। विग्नेटिक मतलब ये होता है, देखिए इस तरह से चारों तरफ जो है परछाई हो जाएगी, केवल बीच में दिखेगा अगर इसको सिलेक्ट कर लेते हैं तो। ओपेसिटी आता है तो वीडियो की ओपेसिटी कितनी रखती हैं, सपोज that आप डबल इसमें क्लिप डाल रखे हैं तो वहाँ पर इसको यूज कर सकते हैं। कुछ आपको कम दिखाना है, कुछ हाईलाइट करना है तो इस तरह से यहाँ से यूज कर सकते हैं। चलिए तो मैं कैंसिल करता हूँ यहाँ पर। और उसके बाद आता है स्पीड। वीडियो की स्पीड कितनी रखनी है, ये चीज़ आपको तब काम आएगी। सपोज that जैसे आप शॉर्ट वीडियो बनाते हैं तो शॉर्ट वीडियो बना रहे हैं तो वहां पर स्लो मोशन इफेक्ट डालना है या फास्ट मूवमेंट आपको डालना है, तो यहां से आप स्पीड से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं दिखा देता हूं, यहां पर जैसे ही मैं सेलेक्ट करूंगा देखिए हमारी वीडियो जो है तेज तेज से चलना स्टार्ट हो जाएगी कुछ इस तरह से, ठीक है। और करेंगे तो और एकदम फास्ट हो जाएगी, मतलब सेकेंडों में ही खत्म हो जाएगी। इधर करेंगे, लेफ्ट साइड करेंगे तो हमारी वीडियो एकदम स्लो हो जाएगी, स्लो मोशन जैसे। तो इस तरह से आप अपनी वीडियो में स्लो मोशन और फास्ट जो मोशन होता है उसको यहाँ से लगा सकते हैं। उसके बाद आता है ऑप्शन वॉल्यूम का। वॉल्यूम से क्या है, यहाँ पर एक स्पीकर जैसा दिख रहा होगा, इस पर अगर हम क्लिक कर देंगे तो हमारी ऑडियो जो है एकदम से म्यूट हो जाएगी। Then उसके बाद यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारी ऑडियो जो है वो ओपन हो जाएगी। ओके, तो वॉल्यूम में हो चुका है। अभी देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल्स है जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, आपको भी अच्छा लगेगा। इसका नाम है ऑडियो क्लीनअप। इस पर जैसे ही हम क्लिक कर देते हैं, हमारी वीडियो के अंदर, हमारी ऑडियो के अंदर जितना भी नॉइस रहता है हंड्रेड परसेंट सब कुछ वो रिमूव हो जाता है। यानी कि जैसे कि आपको मैंने स्टार्टिंग में ही सुनाया था इस चीज़ को, ठीक है, तो आप जो है यहाँ से अगर यूज करते हैं इसको तो हंड्रेड परसेंट आपकी नॉइस जो है वो रिमूव हो जाएगी। तो ये फीचर हमें काफ़ी अच्छा लगा। अब देखिए यहाँ पर एक फीचर आपको मिलता है वॉइस ओवर का, तो यहाँ से आप जो है वॉइस ओवर भी कर सकते हैं। जैसे काइनमास्टर वगैरह में आपको मिलता है, अदर जो वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं उसमें भी मिलता है, तो यहाँ पर भी आपको मिल रहा है। वॉइस ओवर करने के लिए सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे, रेड वाला जो बटन आ रहा है इस पर प्रेस कर देना है, और माइक्रोफोन अभी दिखा रहा है हमारे लगा रखे हैं, तो इसलिए जो है नहीं लग रहा है। देखिए अभी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, इस तरह से तो देख सकते हैं ये जो आप देख रहे होंगे। Then उसके बाद डन पर क्लिक करेंगे तो ये नीचे दिखा रहा है, ठीक है, ये आ चुका है। ये वाली देखिए यहाँ पर देखिए रिकॉर्डिंग हो चुकी है। तो इस तरह से अगर वॉइस ओवर अपनी वीडियो पे करना चाहे तो डायरेक्टली यहाँ से आप कर सकते हैं। तो इसको डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के लिए इसको सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पर डिलीट पर क्लिक कर दूंगा। Then उसके बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन और मिलता है आपको कैप्शन का। कैप्शन जो होता है, अब कैप्शन क्या होता है, कैप्शन जैसे कि आप जो भी वर्ड बोलेंगे वो ऑटोमेटिक लिख कर आता होगा। जैसे हमारी वीडियो में कई सारी देखते होंगे वहाँ पर ऑटोमेटिक लिख के आता है, तो इसको भी यूज कर सकते हैं। सोर्स पे जाएंगे, यहाँ से वॉइस ओवर या ऑल वीडियो सिलेक्ट कर लेंगे आप। उसके बाद लैंग्वेज पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप हिंदी या इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस भाषा में आपको लगाना है उसको सिलेक्ट करने के बाद जनरेट पर क्लिक कर देंगे और आपका जो है कैप्शन जो है जनरेट हो जाएगा और ऑटोमेटिक सेटिंग हो जाएगी। तो इस तरह से आप कैप्शन को यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम नहीं सेलेक्ट करते हैं, फिर देखते हैं इसमें कौन कौन से ऑप्शन आ रहे हैं, उस चीज़ को हम समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले एक चीज़ और बता देता हूँ, वीडियो वाली ट्रैक है, ये मास्टर ट्रैक इसे बोलते हैं, ठीक है। अब जो भी इसमें ऐड करेंगे वो ऊपर जाएगा। चलिए मैं ऐड करके दिखाता हूँ। अनसेलेक्ट कर लेना है जब भी अगर कोई भी क्लिप आपको ऐड करनी हो, फोटो ऐड करना है या वीडियो ऐड करना है या फिर सब्सक्राइबर वाला बटन ऐड करना है, कुछ भी ऐड करना है तो अब देखिए यहाँ पर आपको लाइन से दिख रहा होगा। अब लाइन से क्या है कि ये टाइमलाइन को सेट करता है, ठीक है। तो इसको हम जहाँ जहाँ ले जाएंगे उसी जगह पर ही कुछ भी हम ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैंने इसको अनसेलेक्ट कर दिया है, ओवरले पर चलेंगे और यहाँ से कोई दूसरी वीडियो को सेलेक्ट कर लेते हैं। एक चीज़ और आपको बता दूं, ये वीडियो को इंपोर्ट करने में भी टाइम लेता है, चलिए आपको पेशेंस रखना है, थोड़ा बहुत टाइम लेगा, वो आपकी वीडियो की लेंथ के हिसाब से डिपेंड करता है कितना टाइम लेगा। तो देखिए ये वीडियो हमारी आ चुकी है। अब यहाँ पर देखिए वीडियो हमारी ऊपर है, ठीक है, मास्टर लाइन हमारी ये है नीचे वाली, then उसके बाद ये जो है एक प्रकार से कॉपी है, तो इसलिए एडिटिंग यहाँ पर अलग अलग होती है। मैंने इसको सिलेक्ट किया, देखिए तो फीचर्स लगभग लगभग इसमें बराबर ही दिख रहे हैं मुझे, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे एक फीचर हमें जो है अलग दिख रहा है, यहाँ से यहाँ से आप इसको क्रॉप कर सकते हैं, वहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन नहीं आ रहा था, यहाँ से इसको हम क्रॉप कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, उसको भी कर सकते हैं, बट यहाँ पर क्रॉप का ऑप्शन आ रहा है, इसके हिसाब से भी आप क्रॉप कर सकते हैं। देखिए यहाँ से जैसे जैसे करेंगे आप तो क्रॉपिंग कर सकते हैं इस हिसाब से। देखिए एडजस्टमेंट यहाँ से अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो ये चीज़ हो गया। दूसरा है रिप्लेस। अगर इस वीडियो की जगह कोई वीडियो और रिप्लेस करना है तो यहाँ से रिप्लेस पे क्लिक करेंगे तो वीडियो को हम दूसरा जो है रिप्लेस कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक फीचर आपको दिखेगा, सेलेक्ट करता हूँ थोड़ा सा फिर दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको मिलेगा move to front, move to back. ये अभी दिख नहीं रहा, एक मैं पिक्चर लेकर आता हूँ तब आपको मैं दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चलूँगा ओवरले पे और एक पिक्चर ले आता हूँ कोई। तो देखिए हम यहाँ पर पिक्चर को ले आए हैं, ये है हमारी पिक्चर, ये वाली ऊपर वाली, ठीक है। तो सबसे पहले इसको हम थोड़ा सा साइज इंक्रीज करते हैं या छोटा ही कर लेते हैं। चलिए यहाँ पर साइड में करते हैं जैसे दिखेगा, क्योंकि लगभग लगभग सेम ही कलर है दोनों का, हमारा वीडियो और उसका, हमने वैसे ही शूट किया था। तो हमने इसको सिलेक्ट किया। अब देखिए यहाँ पर जो है एक्टिवेट हो चुका है, ठीक है, move to front, move to back. अगर इसको मैं बैक करता हूँ, बैक पर क्लिक करता हूँ तो फोटो हमारा पीछे चला गया है, यानी कि वीडियो भी पीछे चले जाएगा, ठीक है। अब उसी तरह मूव टू फ्रंट करेंगे तो फ्रंट पे आ जाएगा। इस तरह से आप कर सकते हैं यूज इसको। अब यहाँ से अगर डिलीट करना है हमें तो डिलीट बटन पे क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अब सपोज that गलती से आप जिस वीडियो को डिलीट नहीं करना चाहते थे, क्लिप को डिलीट नहीं करना चाहते थे, लेकिन वो डिलीट हो गया है, तो उसको लाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा बैक का, तो यहाँ से बैक कर लेंगे तो वो वापस आ जाएगा, ठीक है। चलिए ये चीज़ समझ में आ चुका होगा। Then उसके बाद यहाँ पर लास्ट कॉर्नर पे आपको देखने को मिलेगा डुप्लीकेट। डुप्लीकेट से क्या होगा कि ये जो फाइल है, किसी भी फाइल की डुप्लीकेट कॉपी करने के लिए आप डुप्लीकेट पे क्लिक करेंगे तो उसकी कॉपी बन जाएगी। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और डुप्लीकेट पर क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पर कॉपी जो है डुप्लीकेट बन चुकी है। ये देखिए दो इमेज आपको दिख रही होंगी, पहले एक थी, अभी दो आपको दिख रही हैं, ठीक है। तो इस तरह से डुप्लीकेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बैक चलता हूँ। अब देखिए यहाँ पर कुछ फीचर अलग से और दिखते हैं आपको। जब कोई भी क्लिप आप ऐड नहीं कर रखे होंगे तो उसमें से कई सारे टूल्स जो है आपको देखने को मिलेंगे। जैसे देखिए यहाँ पर ओवरले, मतलब कि यहाँ पर कोई भी हमने क्लिप सिलेक्ट नहीं कर रखा है तो यहाँ पर टेक्स्ट देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। प्लेन टेक्स्ट हो गया, यहाँ पर जैसे कुछ भी लिखना है इस पर टाइप कर देंगे, डन पर क्लिक कर देंगे। देखिए अभी लिख चुका है। अब यहाँ पर देखिए एक एडिट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से इसको दोबारा एडिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ए स्टाइल दिख रहा है, स्टाइल में क्या है, यहाँ पर फॉन्ट पे जाएंगे और यहाँ से बहुत सारे ढेर सारे आपको फॉन्ट मिल जाते हैं। इतने सारे फॉन्ट तो आपको किसी में नहीं मिलेंगे, पैसे देकर लाने पड़ते हैं। यूट्यूब ने बहुत अच्छा किया है जो कि हमारे लिए इतनी सारी फैसिलिटी प्रोवाइड की है क्रिएटर्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ से सपोज that मैं कोई भी अच्छा सा फॉन्ट ले लेता हूँ, चलिए मैं यही ले लेता हूँ, नाम लिख गया है, ओके, डन पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए ए पे दोबारा चलेंगे और यहाँ पर फॉन्ट पे हो गया। अब देखिए कलर आपको कौन सा कलर रखना है इस चीज़ को यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपको मल्टी कलर भी ले सकते हैं, कुछ इस तरह से सिलेक्ट करना चाहें तो अपने हिसाब से भी चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से दूसरा भी कलर चेंज कर सकते हैं जो भी चाहें। और यहाँ पर बैकग्राउंड कलर आपको मिलता है, टेक्स्ट के पीछे अगर बैकग्राउंड लगाना है तो उसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं। रेडियंस पे जाएंगे तो ये गोलाकार हो जाएगा, देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है। ओपेसिटी यहाँ से कम कर सकते हैं, जो भी बैकग्राउंड रहेगा आपका तो ये आप सेट कर लीजिएगा अगर ज़रूरत हो तो। अब देखिए यहाँ पर फॉर्मेट आ जाता है टेक्स्ट वाले में। फॉर्मेट में बोल्ड रखना है, इटैलिक रखना है, अंडरलाइन करना है, कैसे रखना है आपको, तो ये चीज़ यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। रीसेट करता हूँ। आउटलाइन, जैसे कुछ भी हमने टेक्स्ट लिखा उस पर आउटलाइन लगाना है तो थिकनेस में जाएंगे तो इसका बॉर्डर बढ़ता जाएगा, ओपेसिटी पे जाएंगे तो इसकी विजिबिलिटी जो है आउटलाइन की वो डाउन हो जाएगी। इस तरह से कर सकते हैं, देखिए, ठीक है। और उसके बाद शैडो पर चलते हैं। शैडो मीन्स परछाई, कैसी परछाई देनी है, देखिए ओपेसिटी कितनी रखनी है ये चीज़ यहाँ से देख सकते हैं। सॉफ्ट रखना है तो सॉफ्ट, या हार्ड रखना है तो हार्ड परछाई लगा सकते हैं, कुछ इस तरह से। देखिए लग चुका है अभी, ठीक है। उसके बाद एनिमेशन आता है। एनिमेशन पर हम क्या करेंगे, जो हमारा टेक्स्ट है किस तरह आना चाहिए, देखिए इस तरह के इफेक्ट लगा सकते हैं आप इसको। यहाँ से मैंने यहाँ पर पिक्सल सॉर्टर पर क्लिक किया, देखिए कुछ इस तरह से आ रहा है, ठीक है। तो आगे जाऊंगा तो कुछ इस तरह से दिखाएगा। पहले इसका साइज भी हम छोटा कर लेंगे, तो इस तरह से आप इसको छोटा भी कर सकते हैं, टेक्स्ट को अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये है रोटेट का ऑप्शन, आप टेक्स्ट को इस तरह से रोटेट कर सकते हैं जैसे आपको रोटेट करना है तो, ठीक है। डन पर क्लिक करता हूँ कुछ इस तरह से सेट करने के बाद, और यहाँ पर मूव टू हमने बता ही दिया है, तो ये ऑप्शन हो चुके हैं। Then उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है स्टिकर। स्टिकर का क्या काम है, देखिए स्टिकर से आप सब्सक्राइबर बटन ले सकते हैं, एरो ले सकते हैं, की ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर बहुत सारे आपको मिल जाते हैं, लाइक वाला बटन ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। जो भी आपको सर्च करना है यहाँ पर सर्च बार पे जाएंगे, ऊपर सर्च बार मिलता है। जैसे सब्सक्राइबर चाहिए हमें तो सब्सक्राइबर पर क्लिक करेंगे, ठीक है। देखिए सर्च करेगा अभी, ये देखिए यहाँ पर देखिए कितने सारे एनिमेशन इफेक्ट वाले सब्सक्राइबर आ चुके हैं जो कि फ्री में है, किसी भी सॉफ्टवेयर में नहीं मिलेगा आपको देखने को। अब सपोज that हमें सब्सक्राइबर वाला बटन लगाना है, जैसे मान लीजिए ये वाला लगाना है, ठीक है, ये इंपोर्ट होगा। हमने बताया था इंटरनेट चलना चाहिए तो आपके फ़ोन में दिखेगा नहीं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, यहाँ तक आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि इस तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो देखिए अभी सब्सक्राइबर का बटन हमारा लग चुका है, ये देखिए। अब यहाँ पर साउंड नहीं लगा होगा तो इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। मान लीजिए यहाँ पर छोटा कर दिया हमने, ठीक है। तो इस तरह से ये सेट हो चुका है। अब उसके बाद जो है स्टिकर में चलते हैं दोबारा से, यहाँ से जी I F भी ले सकते हैं आप, ठीक है, इमोजी भी ले सकते हैं। देखिए बहुत सारे इमोजी मिल जाते हैं, अपनी वीडियो में ऐड करिए। देखिए उंगली दिखा रहे हैं, ये एम्बुलेंस, दांत भी निकाल रहे हैं, हाथ जोड़कर नमस्ते भी कर रहे हैं। तो इस तरह के एनिमेशन वगैरह लाने में हमें बाहर से बहुत दिक्कत हो रही थी, इसलिए यूट्यूब ने हमें प्रोवाइड किया है। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन डिटेल में सारी जानकारी आपको हम जल्दी जल्दी प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे आपको सारे टूल्स के बारे में जानकारी हो जाए। तो चलिए ये चीज़ हो चुका है, आप एक बार तसल्ली में देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए मैं बैक चलता हूँ यहाँ पर। अब यहाँ पर आता है साउंड। देखिए तो देखिए यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आ चुकी है साउंड। साउंड से क्या फायदा है आपको समझिए इस चीज को। साउंड पर जैसे ही क्लिक करते हैं डायरेक्टली आप YouTube की लाइब्रेरी से कनेक्ट हो जाते हैं, लेकिन आपका इंटरनेट चलना चाहिए आपके फोन में तब, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे आपको ऑडियो मिल जाते हैं, लेकिन अब कैसे यूज करना है उस चीज को हम बताते हैं आपको। तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक जो है आपको सारा कुछ फिल्टर कर किया मिलता है, ठीक है। कौन सा म्यूजिक किससे यूज करना है, कहाँ से यूज करना है, सब कुछ। देखिए यहाँ पर देखिए पहले हिप हॉप लिखा है, पॉप लिखा हुआ है, ठीक है। पॉप चाहिए, पॉप पे क्लिक करिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे आ चुके हैं पॉप वगैरह, लेकिन यहाँ पर जेनर दिखा रहा है आपको, तो यहाँ पर भी क्लिक करेंगे तो आप टिक कर सकते हैं, जो आपको चाहिए उस पर आप टिक कर सकते हैं। जैसे हमें चाहिए, ये हटाता हूँ मैं पॉप वगैरह, और यहाँ से मुझे डांस एंड इलेक्ट्रॉनिक चाहिए, अप्लाई करता हूँ। बहुत सारे ऑडियो जो हैं आ चुके हैं, इनको हम यूज कर सकते हैं। कैसे यूज करेंगे चलिए बताते हैं आपको। यहाँ से कोई भी ऑडियो को आप जो है यूज कर सकते हैं, इस पे आपको एट्रीब्यूशन की रिक्वायर्ड नहीं है, यानी कि किसी का यहाँ पर लिंक वगैरह डालने की रिक्वायरमेंट नहीं है। डायरेक्टली आप यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं है, कॉपीराइट कभी नहीं आएगा। साउंड इफेक्ट में आप देख सकते हैं यहाँ से बहुत सारे आपको साउंड इफेक्ट मिलते हैं जो कि फिल्टर किए हुए हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पर your music पे क्लिक करेंगे आप तो आपका जो फोन है फोन की डिवाइस में ले जाएगा, आपके फोन में जो भी डाउनलोड रहेंगे म्यूजिक और ऑडियो उनको ये दिखाएगा। तो यहाँ से आप जो है देख सकते हैं और ऐड कर सकते हैं। ठीक है, सपोज that आपको कोई नहीं मिल रहा है, आपने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो यहाँ से जाके आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, यानी कि लगाना पड़ेगा। तो चलिए अभी आपको हम बताए थे कि यहाँ पर लगा के दिखाएंगे, तो कोई भी म्यूजिक यहाँ पर हम ले लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर कुरेबर्ज करके नाइट लिखा, मैं इस पर क्लिक करूंगा और एरो का चिन्ह आपको दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमारी ऑडियो जो है इंपोर्ट हो चुकी है। और एक चीज़ ध्यान रहे, जितनी समय पर ये आपका टाइमलाइन सेट रहेगा वहाँ से ही ऑडियो सेलेक्ट होगा। ठीक है, इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है। देखिए हमारी ऑडियो आ चुकी है। अब इसका अगर वॉल्यूम वगैरह सेट करना है तो वॉल्यूम पे जाएंगे और जितना वॉल्यूम रखना है उतना रख सकते हैं हम। डन पर क्लिक कर देंगे, उतना ही यहाँ पर चलेगा। फेड इन फेड आउट भी कर सकते हैं, फेड इन लगा देंगे तो आपकी स्टार्टिंग से जो ऑडियो साउंड रहेगी धीरे से स्टार्ट होगी, और फेड आउट लगाएंगे तो आपकी ऑडियो का जो साउंड रहेगा वो धीरे से डाउन होगा, इकट्ठा नहीं बंद होगा। ठीक है, ये चीज़ होता है fade in fade out. Audio clean हमने बता ही दिया है। डिलीट करने के लिए अगर डिलीट करना चाहें तो डिलीट कर सकते हैं, डुप्लीकेट करने के लिए इसकी कॉपी हो जाएगी, और रिप्लेस करने के लिए चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं। तो इसको डिलीट करना है तो डिलीट पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो देखिए अभी ये सारे टूल्स के बारे में मैंने जानकारी आपको दे दी है। अब सिंपली इसको एक्सपोर्ट करने के लिए थ्री डॉट पे जाएंगे और यहाँ पर एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट जो है क्वालिटी सिलेक्ट कर लेना है, सात सौ बीस हम सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि YouTube का साइज बारह से सात सौ बीस रहता है तो बेटर है। एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देंगे, हमारी वीडियो जो है एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगी। तो वीडियो हमारी जो है एक्सपोर्ट हो चुकी है और रेडी टू वॉच दिखा रहा है। यहाँ नीचे अपलोड टू YouTube दिखा रहा है। यहाँ पर जैसे ही अपलोड पर क्लिक करेंगे, दिखा देता हूँ, अपलोड पर क्लिक किया, अब देखिए ये जो है आपके YouTube में मतलब कि जो भी आईडी आप कनेक्ट कर रखे होंगे उसी पे ये पहुंचा देगा। तो यहाँ से आप अपलोड कर सकते हैं, लेकिन अपलोड करने से आपका यहाँ से नुकसान होगा। क्या नुकसान होगा? अगर आपने डिस्क्रिप्शन वगैरह ऑलरेडी ऐड कर रखा है तो वो चीज़ यहाँ पर नहीं आएगा। इसलिए वीडियो को आप जो है यहाँ से एक्सपोर्ट करिए, और जैसे आप अगर फायरफॉक्स से या गूगल क्रोम से वीडियो को अपलोड करते हैं तो वैसे ही सही तरीके से वीडियो को अपलोड करिए, यहाँ से मत करिए। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इस एप्लीकेशन में क्या फीचर्स हमें नया सीखने को मिला है और क्या हमें नहीं मिला है। तो भाई सबसे पहले जो हमें सीखने को नहीं मिला है वो नहीं मिला है इसमें कि एनिमेशन जो की होती है वो हमें यहाँ पर नहीं मिला है। दूसरी चीज हमें नहीं मिला है क्रोमा अगर कट करना है तो क्रोमा कट यहाँ पर नहीं है। तो दो पॉइंट यहाँ पर हो चुके हैं आपको। सबसे पहले एनिमेशन क्रिएट नहीं कर सकते हैं, दूसरी चीज है क्रोमा कट नहीं कर सकते हैं। अब हमें एक्स्ट्रा फीचर्स क्या क्या मिले हैं। एक्स्ट्रा फीचर्स हमें एक चीज मिला है कि यहाँ पर हंड्रेड परसेंट अपनी वीडियो की नॉइस को हम रिमूव कर सकते हैं। दूसरी चीज यह है कि यहाँ पर हम कैप्शन भी ऐड कर सकते हैं। तीसरी चीज यह है कि YouTube की लाइब्रेरी से डायरेक्टली म्यूजिक को हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं अपने मनपसंद का, या फिर साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का कोई कॉपीराइट का इशू नहीं रहेगा। इसलिए YouTube ने बहुत ही अच्छा अपडेट दिया है ऑल क्रिएटर्स के लिए। ये अपडेट, ये वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर कैसा लगा कमेंट करके आप जरूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि इस तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। जी हां दोस्तों, वीडियो को उन लोगों को जरूर शेयर करना जो आपके दोस्त हैं, नए क्रिएटर्स हैं, जिनको वीडियो एडिटिंग के बारे में जानकारी नहीं है। तो सिंपली जो है बहुत ही आसानी से इसको यूज करके डायरेक्टली जो है बहुत इसमें कुछ साइंस नहीं है, समझ कर सीख सकते हैं और सीख कर वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।